The product of two consecutive positive integers is 420. Find the integers. इस क्वेश्चन में हमें कहा गया है कि प्रोडक्ट प्रोडक्ट मींस मल्टीप्लिकेशन किन की? टू कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर्स की। अभी कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर क्या होते हैं बेटा, ध्यान से समझना। ये कंटिन्यूअस नंबर्स जिन्हें हम कहते हैं। कंटिन्यूअस नंबर फॉर एग्जांपल अगर मैं ट्वेल्व लूँ पहला एक नंबर तो उसके बाद उसकी कंटिन्यूटी में कौन सा नंबर आता है नेक्स्ट थर्टीन ट्वेल्व और थर्टीन कॉन्सेक्यूटिव नंबर हो गए। अब इसके बाद नेक्स्ट नंबर फोर्टीन तो ये तीनों थ्री कंसेक्यूटिव नंबर हो गए। तो अगर हम दो कंसेक्यूटिव नंबर की बात करें तो एक नंबर मान लो ट्वेल्व है तो सेकंड नंबर थर्टीन कैसे मिलेगा हमें? ट्वेल्व प्लस वन करके ही ना तो ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन होगा। तो एक नंबर ट्वेल्व हो गया और दूसरा थर्टीन हो गया। अब वो कह रहे हैं इन दोनों का प्रोडक्ट प्रोडक्ट मीन्स मल्टीप्लिकेशन करके 420 है और हमें इंटीजर्स फाइंड करने हैं। तो अब अजम्पशन हम कैसे करेंगे? Let first positive integer is x एक x मान लेते हैं, यानी कि टू कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर में एक x होगा और दूसरा क्या होगा? जैसे इधर एग्जांपल में मैंने 12 लिया था, अब इधर 12 की जगह मैंने x ले लिया। और नेक्स्ट कंसेक्यूटिव इंटीजर कैसे मिला था बेटा? एग्जांपल जब हमने लिया था 12 प्लस वन थर्टीन हुआ था ना तो इधर क्या करेंगे? फ़र्स्ट इंटीजर x तो second integer x plus one होगा। जैसे इधर 12 और 13 कैसे होगा 12 प्लस वन थर्टीन तो इस तरह से हम एज्यूम कर लेंगे नंबर्स को। अब हम Quadratic इक्वेशन फॉर्म करेंगे कैसे? क्वेश्चन में क्या लिखा है बेटा? Product of two consecutive positive integers अब two consecutive positive integer x और x प्लस वन आ गए। इनका प्रोडक्ट क्या होगा? Product means multiplication x multiply x plus one ये इनका प्रोडक्ट होगा। और ये किसके इक्वल है? 420 अब हम बेटा Quadratic इक्वेशन फॉर्म करते हैं। कैसे करेंगे? पहले हम x को x से मल्टीप्लाई कराएँगे। X multiply x x square होता है। और x मल्टीप्लाई बाय वन क्या होगा? Any number multiply by one is number itself तो यहाँ प्लस x आ जाएगा। और जो ये प्लस फोर हंड्रेड ट्वेंटी है, ये आर एच एस से एल एच एस में शिफ्ट हो जाएगा और माइनस फोर हंड्रेड ट्वेंटी हो जाएगा। और आर एच एस में क्या रहेगा बेटा? It would be zero only fine अब हमें इसको मिडल टर्म स्प्लिटिंग से सॉल्व करना है। अब मिडल टर्म स्प्लिटिंग में क्या होता है बेटा? हम सम और प्रोडक्ट लेते हैं। जो मिडल टर्म होती है मिडल टर्म यानी कि जैसे एक्स वाली टर्म है, इसके आगे जो नंबर होता है ना, उसको हम सम कंसीडर करते हैं। यानी कि कॉफिशिएंट ऑफ़ एक्स आगे वाले नंबर को हम कॉफिशिएंट कहते हैं। अब कॉफिशिएंट ऑफ़ एक्स क्या है इधर? वन है। यानी कि सम हमारा वन रहेगा। क्योंकि एक्स के आगे कुछ नहीं था तो हम वन मान लेते हैं, जब कुछ नहीं होता। और प्रोडक्ट क्या होता है बेटा?
प्रोडक्ट होता है कांस्टेंट टर्म, जो लास्ट वाली टर्म होती है, कांस्टेंट टर्म यानी कि minus four hundred twenty multiply by the coefficient of x square. जो एक्स स्क्वायर के आगे नंबर है उसको किससे मल्टीप्लाई करना है, लास्ट टर्म से, यानी कि माइनस फोर ट्वेंटी से। तो one into minus four twenty क्या होगा, माइनस फोर ट्वेंटी ही होगा ना। तो प्रोडक्ट हमारा माइनस फोर हंड्रेड ट्वेंटी हो गया। ओके, अब हमें सम ऑफ प्रोडक्ट पता चल गए। अब हमें दो नंबर ऐसे लेने हैं जिनको मल्टीप्लाई करा के, यानी कि उनका प्रोडक्ट माइनस फोर हंड्रेड ट्वेंटी हो और सम वन आए। तो इसके लिए बेटा हम एक ट्रिक अप्लाई कर सकते हैं, हम फोर ट्वेंटी को प्राइम फैक्टराइज कर लेंगे। जैसे फोर ट्वेंटी पहले फाइव से डिविजिबल है तो उसको फाइव से डिवाइड करो। फाइव से डिवाइड करते हैं तो बेटा इधर आता है एट एटी फोर। अब ये टू से कर लो इसको, चाहे फोर्टी टू, अगेन टू से जाता है ट्वेंटी वन, अब थ्री से नेक्स्ट सेवन, फिर सेवन और वन। तो ये प्राइम फैक्टर्स हो गया। अब बेटा हम रैंडमली नंबर को मल्टीप्लाई करके देखते हैं। जैसे फाइव टू द टेन हो गया, एक नंबर टेन हो गया और बाकी नंबर को अलग से मल्टीप्लाई कर लो। जैसे two three the six, six seven the forty two, इन तीनों का लेके फोर्टी टू। अब क्योंकि प्रोडक्ट नेगेटिव है तो एक नंबर हमारा नेगेटिव रहेगा। अब और सम पॉजिटिव है तो बड़ा वाला नंबर हम पॉजिटिव रखेंगे और छोटे वाले नंबर के साथ माइनस का साइन लेंगे। तो minus ten into forty two, minus four twenty product तो बन रहा है, क्या ये सम भी बना पा रहा है या नहीं? ये कॉम्बिनेशन देखते हैं। नहीं, सम नहीं बना पा रहा, सम तो बेटा प्लस थर्टी टू बन रहा है, तो हम इसको, इस कॉम्बिनेशन को कंसीडर नहीं करेंगे। अब हम दूसरा कोई कॉम्बिनेशन बनाने की कोशिश करते हैं बेटा। ये आपको रैंडमली बनाना होगा और जैसे आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको बहुत आसान लगने लगेगा ये ट्रिक। तो देखो बेटा, अब हम five multiply two ten, ten multiply two twenty होता है, तो ट्वेंटी ले लो और नेक्स्ट थ्री सेवन दा ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी और ट्वेंटी वन लेके देखें। प्रोडक्ट तो बेटा ये कंफर्म है कि फोर ट्वेंटी बनेगा, उसको आप मल्टीप्लाई करके ना भी देखो तो चलेगा, लेकिन सम क्या प्लस वन बन रहा है? सम प्लस वन बनाने के लिए एक नंबर नेगेटिव एक नंबर पॉजिटिव रखना पड़ेगा, क्योंकि प्रोडक्ट भी हमारा नेगेटिव है। प्रोडक्ट कब नेगेटिव होगा? जब प्लस माइनस माइनस होगा, और क्योंकि सम पॉजिटिव है तो बड़ा वाला नंबर पॉजिटिव रखेंगे और स्मॉलर नंबर हम नेगेटिव। तो minus twenty into twenty one, ये तो बेटा माइनस फोर हंड्रेड ट्वेंटी हो गया। और सम देखें तो minus twenty plus twenty one, minus plus minus twenty one minus twenty one, और साइन बढ़ेगा प्लस वन, तो सम भी बन रहा है। तो इसका मतलब बेटा मिडल टर्म स्प्लिटिंग में माइनस ट्वेंटी और प्लस ट्वेंटी वन लेंगे। तो आप इसको मिडल टर्म स्प्लिटिंग करेंगे कैसे, ध्यान से समझना। पहले हम एक्स स्क्वायर को एज इट इज लिख देंगे। अब वन एक्स मिडल टर्म है, इसको स्प्लिट करते हैं कैसे, माइनस ट्वेंटी एक्स, इसको देखते हुए स्प्लिट करेंगे बेटा।
माइनस ट्वेंटी लिया और उसके साथ एक्स लगा दो। फिर इधर क्या साइन है, प्लस है, तो इधर भी प्लस लिख दो, और इधर ट्वेंटी वन है तो ये ट्वेंटी वन एक्स हो जाएगा, और constant term minus four hundred twenty आप एज इट इज लिख दोगे इज इक्वल टू जीरो। तो ये मिडल टर्म स्प्लिटिंग इसकी हो गई। अब नेक्स्ट बेटा क्या करना है, ध्यान से समझना। नेक्स्ट हम देखेंगे फर्स्ट टू टर्म में क्या कॉमन है, जैसे एक्स स्क्वायर और माइनस ट्वेंटी एक्स में एक्स कॉमन है ना, यस सर एक्स कॉमन है, तो एक्स हम कॉमन ले लेते हैं। तो ब्रैकेट में क्या रहता है, एक्स माइनस ट्वेंटी, ओके। और लास्ट टू टर्म में क्या कॉमन है, नंबर में बेटा ट्वेंटी वन कॉमन है। अगर हम ट्वेंटी वन कॉमन लेते हैं तो ब्रैकेट में एक्स रहता है, और फोर ट्वेंटी, ट्वेंटी वन को किससे मल्टीप्लाई करके आता है, ट्वेंटी से, तो ट्वेंटी वन इंटू ट्वेंटी फोर ट्वेंटी होता है, और प्लस माइनस माइनस का ही साइन रहेगा, तो यहाँ माइनस ट्वेंटी होगा। और अगर आपको ना पता चल रहा हो बेटा कि ये ट्वेंटी वन कॉमन लेने के बाद इधर क्या बचेगा, तो आप फोर ट्वेंटी को ट्वेंटी वन से डिवाइड करके देख सकते हो, तो वो, वो ट्वेंटी आएगा, तो एक्स माइनस ट्वेंटी बचेगा इज इक्वल टू जीरो। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा बेटा, अब इस ध्यान से देखो, इसमें एक्स माइनस ट्वेंटी और इधर भी एक्स माइनस ट्वेंटी है, ये दोनों ब्रैकेट सेम है, यानी कि ये दोनों हम कॉमन ले लेंगे एक्स माइनस ट्वेंटी। जब हमने एक्स माइनस ट्वेंटी कॉमन लिया, अब ब्रैकेट में क्या रहेगा बेटा, दूसरे ब्रैकेट में एक तो एक्स, तो एक्स माइनस ट्वेंटी बाहर आ गया था, और यहां पर क्या साइन है बेटा, प्लस का है ना, देखो बेटा, यस सर प्लस का है, तो यहाँ प्लस और नंबर क्या रहा, एक्स माइनस ट्वेंटी तो बाहर आ गया जो मैंने देखो हाईलाइट किया है, तो नंबर ट्वेंटी वन रह गया इज इक्वल टू जीरो। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा बेटा, एक बार हम करेंगे x minus twenty is equal to zero and x plus twenty one is equal to zero. अब नेक्स्ट स्टेप होगा बेटा, इधर माइनस ट्वेंटी जीरो के साथ जाके प्लस ट्वेंटी हो जाएगा, यानी कि x is equal to zero plus twenty और zero plus any number is number itself, तो जीरो प्लस ट्वेंटी क्या होगा, ट्वेंटी होगा। एंड अब ये प्लस ट्वेंटी वन जीरो के साथ जाके माइनस हो जाएगा, zero minus twenty one and x is equal to, अब जीरो में से अगर हम कुछ भी माइनस करेंगे तो हमारे पास माइनस ऑफ डैट नंबर आ जाएगा, यानी कि माइनस ट्वेंटी वन आ जाएगा एक्स। अब हमारे पास एक्स की दो वैल्यू आ गई, एक आ गई x is equal to twenty और एक आ गई x is equal to minus twenty one. हम x is equal to minus twenty one को निग्लेक्ट करेंगे, बताओ क्यों? बिकॉज हमें क्वेश्चन में क्या कहा था, two consecutive positive integers. Positive means जिसमें पॉजिटिव ही नंबर लेने, नेगेटिव नंबर नहीं लेने, लेकिन माइनस ट्वेंटी वन तो नेगेटिव है ना बेटा, तो इसलिए इसको हम निग्लेक्ट कर देंगे। सो, तो x की वैल्यू हम क्या लेंगे, ट्वेंटी, और फिर x प्लस वन क्या होगा, twenty plus one is equal to twenty one. So two consecutive positive integer क्या हुए, two consecutive Positive integer are 20 and 21। तो ये दो कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर्स हो गए।